हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो हम आपको बाद में बताएंगे। उससे पहले मैं आपको अपने वीडियो में रेगुलर बेसिस पे ऑप्शन से रिलेटेड बहुत सारे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बताते रहता हूं, कैंडल स्टिक से रिलेटेड बहुत सारे कैंडल स्टिक पैटर्न बताते रहता हूं, जिसके बेसिस पे आप अपने ट्रेडिंग डिसीजंस आसानी से ले सकते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप प्रॉफिट बना रहे होंगे या फिर प्रॉफिट बना सकते हैं, मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि आप अपने एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं। आप कहाँ पे एंट्री ले सकते हैं, कहाँ पे आपका एग्जिट पॉइंट होगा वो आप डिसाइड कर सकते हैं। तो ये सारा काम आप कर सकते हैं, लेकिन ये सारा काम आप कब करेंगे? जब आप उस स्ट्रेटजी का सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको एक अगला एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाहूँगा कि अगर आपके पास नाइन एम एम का बुलेट है, क्या आप उसको प्लास्टिक गन से फायर कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। या नॉर्मल गन से भी फायर आप उसको नहीं कर सकते। उसके लिए आपको क्या चाहिए? नाइन एम एम का पिस्टल चाहिए या फिर ऐसा गन चाहिए जिसमें वो सपोर्ट करता हो। तो यहाँ पे मेरा जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी होता है वो एडवांस लेवल का होता है, और आगे हम और भी इससे एडवांस लेवल के ऊपर बात करेंगे, जहाँ पे हम हेजिंग स्ट्रेटजी के ऊपर भी बात करने जाएंगे। यानी जो भी कॉल्स हम लेते हैं उस कॉल को हम प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, यानी मार्केट अगर मेरे फेवर में गया तो प्रॉफिट हो, अगर मेरे अगेंस्ट गया तो नुकसान हो। यानी यहाँ पे हम कॉल को पूरी तरीके से हेज करेंगे, पूरा ओपन कॉल हम नहीं छोड़ेंगे। अभी यहाँ पे हम ओपन कॉल के ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन आगे हम अपने कॉल को प्रोटेक्ट करेंगे, प्रोटेक्टेड कॉल के ऊपर, यानी हेज करके हम अपने सारे कॉल्स को देखेंगे और उसके बेसिस पे ट्रेड लेंगे। लेकिन उसके लिए आपके पास सही ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म, सही ब्रोकरेज सिलेक्शन आना चाहिए। तो उसी के लिए मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हो या फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करते हो या फिर इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हो, इन तीनों के लिए एक क्राइटेरिया होता है, तो आप अपने लिए बेस्ट ब्रोकर का सिलेक्शन कैसे कर सकते हो। ये चीज़ अभी आपको मीनिंगलेस लग रहा होगा, लेकिन जब मैं आपको आगे स्ट्रेटजी बताऊंगा उस टाइम पे जब आप उस स्ट्रेटजी को टेस्ट करने जाओगे या चेक करने जाओगे तब पता चलेगा कि मेरे ब्रोकर में ये फीचर्स है ही नहीं। कोई कोई ब्रोकर्स आपको एक रेंज दे देता है, रेंज के बाहर आप ना ट्रेडिंग कर सकते हैं ना ऑप्शंस बाई कर सकते हैं। इसलिए आपको जो ब्रोकर का सिलेक्शन है वो सही तरीके से करना चाहिए। इसलिए आज मैं आपको इस वीडियो में जो टॉपिक ऊपर बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप ऑप्शंस ट्रेडिंग में या फिर इंट्राडे ट्रेडिंग या फिर फ्यूचर्स ट्रेडिंग में अपने लिए बेस्ट ब्रोकर का सिलेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आज हम इस वीडियो में बात करेंगे best broker for options trading, यानी अगर आप ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं या फ्यूचर्स ट्रेडिंग करते हैं या फिर इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आपके लिए बेस्ट ब्रोकर कौन सा होगा, बेस्ट ब्रोकर का सिलेक्शन आप कैसे कर सकते हैं।
यहाँ पे हम कुछ क्राइटेरिया लेंगे, उस क्राइटेरिया के बेसिस पे हम अपने लिए बेस्ट ब्रोकर का सिलेक्शन करेंगे। चलिए फाइंड करते हैं। सबसे पहले हम क्राइटेरिया को डिफाइन करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या चीज़ देखेंगे, हमें ट्रेडिंग मार्जिन कितना मिल रहा है। ट्रेडिंग मार्जिन कहने का मतलब है कि कम पैसे में ज़्यादा ट्रेड करने की फैसिलिटी हमें कौन प्रोवाइड कर रहा है, उसको यहाँ पे हम ज़्यादा प्रेफर करने की कोशिश करेंगे। यानी अगर हमारे पास दस हज़ार रुपये है, कौन हमें दे रहा है कि आप बीस हज़ार का ट्रेड कर सकते हैं, अगर कोई दूसरा तीस हज़ार दे रहा है तो उसको हम ज़्यादा प्रेफर करने की कोशिश करेंगे। दूसरा, ब्रोकरेज के ऊपर बात करेंगे, यानी कौन ब्रोकर हमें कितना ब्रोकरेज चार्ज कर रहा है, जो सबसे कम होगा उसके पीछे जाना चाहेंगे, क्योंकि ऑप्शंस में जनरली हम मल्टीपल ट्रेड लेते हैं और उस टाइम पे अगर ब्रोकरेज चार्ज ज़्यादा लगेगा तो हमें अल्टीमेटली जो थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी कमाएंगे वो भी मेरा चला जाएगा। इसलिए जहाँ पे ब्रोकरेज कम होगा वो हम प्रेफर करने की कोशिश करेंगे। जो हमें ज़्यादा मार्जिन देगा उसको प्रेफर करेंगे, जहाँ पे ब्रोकरेज कम होगा उसको प्रेफर करेंगे। तीसरा, जो आपको कॉमन नहीं दिखेगा, ट्रेडिंग रेंज लिमिट। कोई कोई ब्रोकर होता है जो कि आपको एक लिमिट दे देता, उस लिमिट के अंदर आपको ट्रेड करना पड़ेगा, लिमिट के बाहर आप ट्रेड नहीं कर सकते हैं। तो वैसे ब्रोकर से हम बच के रहेंगे, वैसे ब्रोकर के पीछे नहीं जाएंगे। अगर आप ऑप्शंस के लिए बेस्ट ब्रोकर खोज रहे हैं तो उस ब्रोकर से आपको दूर रहना पड़ेगा, क्योंकि वो आपको एक रेंज में लिमिट कर देता है और वो लिमिट मुझे नहीं चाहिए। कभी-कभी वो लिमिट बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है, इसलिए जो ब्रोकर ट्रेडिंग रेंज लिमिट देता है उसको यहाँ पे हम अवॉइड करने की कोशिश करेंगे। फोर्थ पॉइंट, हम ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बात करेंगे। ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म कितना ज़्यादा एडवांस है, जो जो फीचर हमें चाहिए वो फीचर यहाँ पे मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा। उसके साथ साथ हम मोबाइल ऐप के ऊपर भी बात करने की कोशिश करेंगे कि मोबाइल ऐप किसका कितना बेहतरीन है। तो चलिए इन सारे क्राइटेरिया के बेसिस पे हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम ट्रेडिंग मार्जिन और ब्रोकरेज के ऊपर बात करना चाहेंगे। तो यहाँ पे जो हम कंपेरिजन करने जा रहे हैं वो आपको zerodha, UPSTOX और एंजल वन, यानी इन तीनों ब्रोकर में कंपेयर कर रहे हैं। अब इन तीनों ब्रोकर में क्यों कंपेयर कर रहे हैं, आपके मन में क्वेश्चन जरूर उठ रहा होगा। इसलिए कंपेयर कर रहे हैं क्योंकि zerodha आपका नंबर वन ब्रोकरेज फर्म है, UPSTOX आपका नंबर टू ब्रोकरेज फर्म है और एंजल वन आपका नंबर थ्री ब्रोकरेज फर्म है इंडिया का। तो ब्रोकिंग इंडस्ट्री में ये आपका टॉप थ्री ब्रोकरेज फर्म है। इसके साथ साथ यहाँ पे एक और एडवांटेज मिलता है, तीनों आपका डिस्काउंट ब्रोकरेज फर्म है, यानी डिस्काउंट ब्रोकरेज फर्म में आपको ब्रोकरेज चार्ज कम देना पड़ता है और बाकी सारे फैसिलिटी भी आपको मिल जाता है जितने मैक्सिमम रिटेल ट्रेडर को चाहिए होता है। इसलिए यहाँ पे हम इन तीनों ब्रोकर का कंपेयर करें और इन तीनों में से अपने लिए बेस्ट ब्रोकर कौन सा होगा वो यहाँ पे हम फाइंड करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करेंगे, ब्रोकरेज के ऊपर बात करना चाहेंगे। अगर आप ब्रोकरेज के ऊपर बात करें स्पेशली ऑप्शंस, फ्यूचर्स या फिर इंट्राडे में, तो तीनों में आपको सेम ब्रोकरेज लगेगा रुपीज ट्वेंटी। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं या फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं या फिर इंट्राडे में भी ट्रेड कर लो तो आपको ब्रोकरेज तीनों में लगभग आपको बराबर ही लग जाएंगे। बीस रुपए करीब आपको ब्रोकरेज तीनों में लग जाएंगे, यानी ब्रोकरेज के मामले में तीनों में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। वहीं नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मार्जिन, कौन हमें ज़्यादा मार्जिन दे रहा है। अगर हम zerodha की बात करें तो zerodha हमें ऑप्शंस ट्रेडिंग में या फिर इंट्राडे में ये हमें 1.3 टाइम्स का मार्जिन दे रहा है। UPSTOX भी आपको सेम अमाउंट का मार्जिन दे रहा है 1.3 टाइम्स का, जबकि ANGEL BROKING यहाँ पे हमें स्लाइटली ज़्यादा 1.5 टाइम्स का मार्जिन दे रहा है। तो मार्जिन में भी ज़्यादा कोई डिफरेंस है नहीं, लेकिन यहाँ पे हम स्लाइटली अपर हैंड किसको दे सकते हैं, एंजल को दे सकते हैं, क्योंकि एंजल में हमें स्लाइटली ज़्यादा मार्जिन मिल रहा है। तो अगर आपको ज़्यादा मार्जिन चाहिए इन तीनों में से तो आप किसको सिलेक्ट कर सकते हो, ANGEL BROKING को सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको ध्यान रखना, हम किसी को यहाँ पे प्रेफर नहीं कर रहे, ना ही किसी को रिकमेंड कर रहे हैं। आपके लिए जो सुटेबल है वो मैं आपको बता रहा हूँ, और ये सारा चीज़ आप खुद से भी जाके चेक कर सकते हो, मेरी बातों पर यकीन मत करो, आप खुद से जाकर चेक करो और जो भी आपको सही लगता है उसके बाद आप उसका सिलेक्शन कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे ट्रेडिंग रेंज के ऊपर बात करेंगे, यानी कौन ब्रोकर हमें एक पार्टिकुलर ट्रेडिंग रेंज में ट्रेड करने दे रहा है, बाकी कौन कौन है जिसमें कोई ट्रेडिंग रेंज लिमिट नहीं है। चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हम zerodha के वेबसाइट पे आ गए। ये zerodha का ऑफिशियल वेबसाइट है और आप मार्जिन कैलकुलेटर पेज में जाके ये रेंज चेक कर सकते हो। zerodha आपको एक पार्टिकुलर रेंज में ट्रेड करने के लिए बोल रहा है। देख सकते हैं बैंक निफ्टी में भी आप एक पार्टिकुलर रेंज के अंदर ही ट्रेड कर सकते हैं। जो लास्ट वीक था उसमें आप इस पार्टिकुलर रेंज के अंदर ही कॉल ऑप्शंस या पुट ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं। इस रेंज के बाहर आप स्ट्राइक प्राइस में ट्रेड नहीं कर सकते हैं। मैं बाइंग की बात कर रहा हूं, अगर आपको राइटिंग करना तो उसके लिए कोई लिमिट नहीं है, लेकिन अगर आप ऑप्शंस बाई करना चाहते हैं डीप आईटीएम या फिर डीप ओटीएम, तो वो फैसिलिटी आपको zerodha में नहीं मिलेगा। और ये कभी-कभी बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है और कभी-कभी हमें रेंज से बाहर ट्रेड करना पड़ता है, जो कि फैसिलिटी यहाँ पे नहीं मिलता है। तो इसी पार्टिकुलर रेंज में आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। सिमिलरली आप यहाँ पे निफ्टी का भी देख सकते हैं, निफ्टी का भी ये आपका रेंज है नेक्स्ट वीक का, और जो लास्ट वीक अभी खत्म हुआ उसका रेंज आपका ये था। तो इस पार्टिकुलर रेंज के बीच में ही आप किसी स्ट्राइक प्राइस में बाइंग कर सकते हो। अगर इसके बाहर जाओगे तो आपको zerodha बाइंग करने नहीं देगा। तो अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो इस टाइप का लिमिट आपको नहीं चाहिए। आप ऐसे ब्रोकर को प्रेफर मत करो जिसमें हमें इस टाइप का लिमिट दिख रहा हो। इसलिए अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हो तो इसको एटलीस्ट आपका लास्ट ऑप्शन होना चाहिए। आप दूसरे ब्रोकर को प्रेफर कर सकते हो जहां पे इस तरह का कोई लिमिट ना हो। वहीं मैं बताना चाहूँगा इस तरह का लिमिट आपको UPSTOX या फिर एंजल में नहीं मिलेगा। एंजल या UPSTOX इस तरह का कोई लिमिट प्रोवाइड नहीं करता। आपको जहां का भी मन है वहां पे आप बाई कर सकते हो। यहाँ पे मैं वापस से एक और चीज़ बताना चाहूँगा, प्राइसिंग के ऊपर बात कर लेना चाहूँगा। इन तीनों के वेबसाइट पे जाके आप देख सकते हैं, zerodha के वेबसाइट पे आप प्राइसिंग क्या है, मैं आपको बताया था इंट्राडे और एफएनओ के लिए ट्वेंटी रुपीज़ का चार्ज करता है, यानी ट्वेंटी रुपीज़ और जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट। वहीं अगर आप थोड़े से लार्ज अमाउंट में ट्रेड करते हैं तो आपका ट्वेंटी रुपीज़ ही लग जाएगा। वहीं डिलीवरी में आपको ये कोई चार्ज नहीं लेता और डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई चार्जेस नहीं लेता। बाकी हम ऑप्शन पे फोकस कर रहे हैं इसलिए हम इस वाले चार्जेस के ऊपर फोकस करेंगे। बाकी यहाँ पे मैं आपको एंजल का भी दिखा देता हूँ। एंजल का भी प्राइसिंग आपको zerodha जैसा ही दिखेगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं सेम ट्वेंटी रुपीज़ इक्विटी डिलीवरी के लिए जीरो है और जीरो एएमसी चार्ज भी है। जबकि ANGEL BROKING में आप फ्री में अपना Demat Account भी ओपन कर सकते हैं और आपको डिलीवरी में लाइफ टाइम कोई ब्रोकरेज चार्ज भी पे करना नहीं पड़ेगा और यहाँ पे आपको फर्स्ट ईयर के लिए एएमसी चार्ज भी नहीं देना पड़ेगा, यानी फर्स्ट ट्वेल्व मंथ्स में आपको यहाँ पे कोई एएमसी चार्ज पे करने की जरूरत नहीं है एंजल में। वहीं अगर हम अपस्टॉक की बात करें, इसके प्राइसिंग को भी देख सकते हैं। यहाँ पे भी आपको कोई कमीशंस नहीं मिलता इन्वेस्टिंग के लिए। अगर आप इक्विटी डिलीवरी में करते हैं या फिर कहीं पे भी कुछ करते हैं, यहाँ पे भी आपको कोई मेंटेनेंस चार्ज आपको पे करना नहीं पड़ता है। वहीं अगर आप एफ एन ओ या इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हैं तो यहाँ पे आपको ट्वेंटी रुपीज़ का ब्रोकरेज चार्ज पे करना पड़ता और अकाउंट ओपनिंग यहाँ पे भी आपका फ्री में हो जाता है। यानी एंजल और अपस्टॉक आपको फ्री में अकाउंट ओपनिंग प्रोवाइड कर रहा है, जबकि zerodha में अगर आप Demat Account खोलेंगे तो वहाँ पे आपको टू हंड्रेड रुपीज़ का एक मिनिमम अमाउंट पे करना पड़ता है, जिसमें ज़्यादा कोई अंतर नहीं है, दो सौ रुपये एक छोटा सा अमाउंट है। बाकी अगर आप फ्री चाहते हैं तो आप अपस्टॉक या फिर एंजल को चूज कर सकते हैं। बाकी आपने प्राइसिंग तीनों का देख ही लिया। तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या था? नेक्स्ट पॉइंट था हमारा ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म और मोबाइल ऐप। चलिए इन तीनों का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म ऐप का कंपेरिजन करते हैं, फिर हम तीनों के मोबाइल ऐप का भी कंपेयर करेंगे। zerodha का जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है उसका नाम है काइट और वो काफ़ी सिंपल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, ईजी टू यूज है। हम लोग भी मोस्टली zerodha को ही प्रीफर करते हैं क्योंकि ये बहुत ईजी टू यूज है, बहुत कंफर्टेबल है, जिसको आप आसानी से यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपका डैशबोर्ड है, ऑर्डर है, होल्डिंग्स है, पोजीशंस है, फंड है, सारा आप क्लिक पे अपना फंड देख सकते हैं, अपना पोजीशंस चेक कर सकते हैं, अपना होल्डिंग्स चेक कर सकते हैं, अपना ऑर्डर्स चेक कर सकते हैं, अपना डैशबोर्ड में आप सारा कुछ डिटेल्स चेक कर सकते हो। ठीक, काफ़ी यूजर फ्रेंडली है और एक बटन पे आप सारा कुछ चेक कर सकते हो। इसके जरिए आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ई एल एस एस फंड में भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो सारा कुछ फैसिलिटी आपको प्रोवाइड किया है। यहाँ पे आप सेंसिबल का ऑप्शन चेन देख सकते हैं। हाँ, एक और चीज़ है, सेंसिबल की अगर हम ऑप्शन चेन की बात करें तो ये आपको zerodha, upstox, एंजल तीनों में फ्री में मिल जाएगा, जिसमें आपको अच्छा खासा फैसिलिटी मिलेगा और वहाँ पे आप ऑप्शन चेन भी देख सकते हैं, जो कि हम अपने डेली इंट्राडे वाले वीडियो में इन्हीं ऑप्शन चेन के जरिए आपको समझाने की कोशिश करते हैं। तो आप zerodha, upstox, एंजल में अगर आपका Demat Account है तो आप सेंसिबल का ऑप्शन चेन फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। बाकी zerodha का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म इन तीनों से ज़्यादा यूजर फ्रेंडली है, ये मैं आपको कहना चाहूँगा। वहीं अगर हम एंजल का बात करें तो एंजल का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म भी बहुत ज़्यादा एडवांस है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा एडवांस फीचर मिल जाएंगे। अगर आपको यहाँ पे एडवांस फीचर देखना, मार्केट पे जा सकते हैं और मार्केट पे जाके आप एफ एन ओ डेटा पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे डेटा दिख जाएंगे। यहाँ पे आपको हीट मैप दिख जाएगा, सेक्टर्स वाइज परफॉर्मेंस दिख जाएगा, आप पूरे सेक्टर्स का भी हीट मैप चेक कर सकते हो। बहुत सारे यहाँ पे आपको फीचर्स मिल जाएंगे, लेकिन जितना यूजर फ्रेंडली आपका zerodha का है उतना यूजर फ्रेंडली नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको एडवांस फीचर मिलते हैं। आप अपना पोर्टफोलियो चेक कर सकते हो, आप अपना डैशबोर्ड में सारा कुछ डिटेल्स देख सकते हो, तो सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और ये भी इक्वली गुड है, थोड़ा सा एडवांस फीचर दिया गया इसलिए यूजर फ्रेंडली कम होता है। तो आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो आप यहाँ पे एंजल के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को यूज कर सकते हो।
वहीं नेक्स्ट अगर हम अपस्टॉक के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को देखें तो इसका भी zerodha जितना सिंपल है। आप यहाँ पे trade, fund, IPO, mutual fund इन सारे में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं ऑर्डर्स, पोजीशंस, होल्डिंग्स, ये सारा कुछ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। हम लोग भी तीनों को प्रेफर करते हैं, सबसे ज़्यादा तो zerodha को यूज करना प्रेफर करते हैं, उसके अलावा एंजल और अपस्टॉक को भी यूज करते हैं अलग अलग पर्पस के लिए। तीनों को हम अलग अलग पर्पस के लिए इस्तेमाल करते हैं, किसी एक में सारा काम नहीं करते। एक में हम लोग इन्वेस्टिंग का काम करते हैं, यानी लॉन्ग टर्म्स के लिए होल्डिंग जमा करते हैं, एक में ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, एक में आपका म्यूचुअल फंड या ELSS saving के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो तीनों का अलग अलग पर्पस है, इसलिए अलग अलग पर्पस के लिए हम यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। तो आप लोग भी अलग अलग पर्पस के लिए इन तीनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या नहीं तो जो भी आपको बेहतर लग रहा है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म zerodha और अपस्टॉक का काफ़ी सिंपल है, यूजर फ्रेंडली है, इसमें आपको एडवांस फीचर भी मिल जाएंगे और तीनों में आपको सेंसिबल का ऑप्शन चेन का चार्ट भी मिल जाएगा। बाकी एंजल का स्लाइटली आपको एडवांस फीचर मिल जाएंगे, लेकिन इन दोनों के जितना यूजर फ्रेंडली आपको नहीं मिलेगा। तो तीनों का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म आपने देख लिया, आपको जो बेहतरीन लगता है वो ऑप्शंस आप यहाँ पे पिक कर सकते हो। तो यहाँ पे अब हम zerodha, अपस्टॉक और एंजल के मोबाइल ऐप का कंपेयर करना चाहेंगे। तीनों के प्ले स्टोर पे चलते हैं और देखते हैं मोबाइल ऐप का कैसा रेटिंग दिया गया। सबसे पहले अगर हम zerodha के काइट मोबाइल ऐप के ऊपर आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं लगभग आपका टू लैख सेवेंटी नाइन थाउजेंड लोगों ने यहाँ पे रेटिंग दिया और इसका रेटिंग है फोर पॉइंट टू, यानी zerodha का काइट मोबाइल ऐप का जो रेटिंग है आपका 4.2 रेटिंग है, जिसको आपको ध्यान रखना। वहीं उसके बाद हम यहाँ पे एंजल के मोबाइल ऐप पे आते हैं। एंजल का मोबाइल ऐप का रेटिंग आपको उससे ज़्यादा लगभग 3.5 लाख लोगों ने दिया है और इसका मोबाइल ऐप का रेटिंग 4.1 के करीब है। zerodha का था 4.2, तो लगभग दोनों का बराबर ही है, ज़्यादा कोई डिफरेंस है नहीं, तो दोनों का लगभग बराबर ही है। एंजल और zerodha का मोबाइल ऐप इक्वली गुड है according to Play Store rating. वहीं अगर हम अपस्टॉक के मोबाइल ऐप के ऊपर बात कर लेते हैं तो अपस्टॉक का जो मोबाइल ऐप का रेटिंग है वो आपका 4.6 है और यहाँ पे लगभग आपका 5.25 लोगों ने अपस्टॉक मोबाइल ऐप का रिव्यू भी दिया। तो यहाँ पे ज़्यादा लोगों ने रिव्यू भी दिया और इसका रेटिंग भी ज़्यादा है। तो अगर हम सिर्फ प्ले स्टोर रेटिंग के बेसिस पे देखें तो अपस्टॉक का मोबाइल ऐप वो ज़्यादा बेहतरीन है। लेकिन यहाँ पे हमने तीनों का जो मोबाइल ऐप है यूज़ करके देखा है, तीनों का मोबाइल ऐप अगर आप यूज़ करोगे तो तीनों में ज़्यादा कोई अंतर नहीं दिखेगा, तीनों आपको इक्वली गुड दिखेगा अगर आप तीनों को यूजेज करते हो तो, और जो लोग यूज़ कर रहे होंगे उनको आइडिया भी होगा। तो प्ले स्टोर का रेटिंग थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन zerodha, एंजल और अपस्टॉक मोबाइल ऐप के मामले में तीनों आपको इक्वली गुड है और आप इन सब के मोबाइल ऐप से सारा कुछ फीचर्स देख सकते हैं। बस एक काम नहीं कर सकते, मोबाइल ऐप के जरिए आप ऑप्शन चेन नहीं देख सकते क्योंकि वहाँ पे ऑप्शन चेन सही से विजिबल नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन चेन देखने के लिए आपको सिस्टम पे आना पड़ेगा। बाकी मोबाइल ऐप तीनों का इक्वली गुड है, तो आप अपना डिसीजंस ईजी ले सकते हैं। जो पॉइंट मैंने आपको बताया था उस पॉइंट पे इन सब का एनालिसिस कर दिया। अगर आपको इनमें से जो भी बेहतर लगता है उसमें आप अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं और आपके सहूलियत के लिए लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया। जो भी आपको बेहतर लग रहा, एंजल लग रहा हो, zerodha लग रहा हो या अपस्टॉक लग रहा हो, उसमें आप अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि हम और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।